अब nitrous oxide के प्रॉपर्टीज में देखिए, पहला तो ये कलरलेस हो गया, टेस्टलेस हो गया और इसका ऑर्डर जो है वो स्वीट है। जैसे क्लोरोफॉर्म को बोलते हैं ना सिकी ऑर्डर, सिकनेस फील होता है, वैसे ये स्वीट ऑर्डर गैस है। अब ये जो है लाफिंग गैस क्यों कहते हैं? क्योंकि जब कोई इनहेल करता है लाफिंग गैस तो फेस के ऊपर मस्कुलर स्ट्रेन आता है। अब जैसे मान लिए कि कोई इनहेल किया N2O, तो मस्कुलर स्ट्रेन की वजह से फेस ऐसा हो जाएगा, तो लगेगा कैसे, वो हंस रहा है, इसलिए इसका नाम हो गया लाफिंग गैस। इसको ब्रिटिशर्स यूज करते थे। अब यदि मान लिए इसका कोई इनहेल ज्यादा कर लेता है तो वहां पे it causes laughing hysteria, और लाफिंग हिस्टीरिया का मतलब हो गया if a person starts laughing without control, तो due to discomfort he will die, others will cry, this is the laughing gas. तो अब क्या होता है, जैसे आपने देखा ना कि कई बार आपके फ्रेंड से जब जोक सुनाते हैं तो प्लीज स्टॉप, हम ऐसा फील करते हैं जैसे और ज़्यादा हम हंसी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, तो वो डिस्कम्फर्ट जो है फील करते हैं, तो बोलते हैं स्टॉप स्टॉप। अब यदि लाफिंग हिस्टीरिया हो जाए and person is starting laughing without any control, तो वहां तो डिस्कम्फर्ट होगा और वो कॉन्सिक्वेंसेज होगा कि finally he will die also. इसके बाद देखिए सॉल्युबल इन कोल्ड वाटर। आप देखिए कोल्ड वाटर के अंदर तो डिसॉल्व हो गया, लेकिन हॉट वाटर के अंदर सॉल्युबल नहीं है, यहाँ पे तो फेयरली सॉल्युबल है। और ऐसे भी गैसेज जो है हॉट कंडीशन में जो है उनकी सॉल्युबिलिटी कम होती है, तो यहाँ पे थोड़ा सा तो सॉल्युबल हो ही जाता है। अब जब ये सॉल्युबल होगा वाटर में तो देखिए एक इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होता है। ये देखिए हमारा N2O है प्लस H2O है, और यहाँ पे इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो गया। यहाँ पे बना H2N2O2, H2N2O2, ये कहलाता है हाइपोनाइट्रस एसिड। अब सवाल उठता है कि हम कहते हैं N2O को ये न्यूट्रल है, और यदि न्यूट्रल है तो फिर ये एसिड कैसे दे रहा है? एक्चुअली ऐसा एक इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हो जाता है, लेकिन ये टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड ही साइड जो है ज़्यादा शिफ्टिंग होता है, इसलिए मैंने फॉरवर्ड रिएक्शन हल्का दिखाया और बैकवर्ड रिएक्शन जो है आपको स्ट्रेस किया कि नहीं ये N2O form में ही रहेगा। तो यहाँ पे इक्विलिब्रियम है, लेकिन इक्विलिब्रियम जो है left hand side backward direction side में जो है मैक्सिमम होता है, इसलिए हम कहते हैं N2O जो है न्यूट्रल ही है। वैसे देखा जाए तो हमें ये बोलना चाहिए कि it is the acidic anhydride of nitrous acid, लेकिन हम नहीं कहते हैं, क्योंकि जब हम कहते हैं एसिडिक एनहाइड्राइड मतलब उस एनहाइड्राइड को जब आप वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो वो एसिड मिलना चाहिए।
आपने SO3 vapours को डिसॉल्व किया वाटर में, H2SO4 मिला, तो हम कहेंगे SO3 is acidic anhydride of H2SO4। लेकिन जब आप N2O को डिसॉल्व किए वाटर में तो हमें H2N2O2 नहीं मिला, ये इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश हुआ लेकिन ये इसकी ओर ही है, इसलिए जो है हम कहते हैं N2O is neutral to litmus paper, क्योंकि इसकी वजह से कोई लिटमस पेपर चेंज नहीं हुआ। तो यहाँ दोनों चीज है कि N2O is considered as acidic anhydride of hyponitrous acid, hyponitrous। अब ये देखिए एक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट जैसा दिखता है कि N2O is considered as acidic anhydride of hyponitrous acid, but it is not the preparation of H2N2O2। भाई H2O2 N2 का यदि प्रिपरेशन होता तो हम सीधे N2O को डिसॉल्व कर देते, लेकिन इक्विलिब्रियम तो अलाउ ही नहीं कर रहा है, वो तो बार बार जो है N2O तरफ ही जा रहा है। तो ये हो गया, और इसकी वजह से हम कहते हैं it is neutral to litmus paper. तो N2O is neutral to litmus paper. अब ये देखिए फ्रेमिंग ऑफ the question पे डिपेंड करता है कि किस तरह से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ रहा है। तो हम H2N2O2 तो प्रोड्यूस नहीं कर सकते, लेकिन जो इक्विलिब्रियम है वो टेंडिंग टुवर्ड्स the है लेफ्ट हैंड साइड ही है, इसलिए हम कहते हैं कि ये फॉर्मूले के अनुसार कह सकते हैं एसिडिक एनहाइड्राइड, लेकिन एसिडिक एनहाइड्राइड की कंडीशन जो है कि उसको डिसॉल्व करो एसिड मिलना चाहिए, वो नहीं मिलता है। और यदि लिटमस पेपर हमने लाया कोई चेंज नहीं है, तो ये न्यूट्रल टू लिटमस पेपर है। जब हम N2O को 520 से 900 डिग्री सेल्सियस तक हम हीट करते हैं, इसका डिकम्पोजिशन हो जाता है, और इसके डिकम्पोजिशन से जो O2 produce होता है वो अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसा काम करेगा। तो यहाँ पे देखेंगे रिएक्शंस क्या होंगे। तो यहाँ पे पहले लिखेंगे हम, ये देखिए डिकम्पोजिशन। डिकम्पोजिशन में हम लेंगे N2O, temperature जो है 520 से 900 डिग्री सेल्सियस, यहाँ से बना N2 plus O2। यदि इसको हम 2 टाइम्स कर देंगे तो इस तरह से जो है बैलेंस हो जाएगा। अब ये जो O2 है वही ऑक्सीडाइज करेगा सोडियम, मैग्नीशियम, सल्फर और फास्फोरस को। तो यहाँ से Oxidation of Na, Mg, S and P। अब यहाँ पे देखिए जो सोडियम है वो सोडियम ऑक्साइड बनाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा, जो सल्फर है वो SO2 बनाएगा, फास्फोरस जो है वो P2O5 बनाएगा। तो यहाँ पे रिएक्शन जो है किस तरह से होगा, ये देखिए Na2O, sorry पहले N2O ले लेंगे हम। यहाँ पे ये देखिए N2O plus sodium, यहाँ से बनेगा Na2O, ये बन गया Na2O, 2 times हो गया, प्लस N2 आ जाएगा आपके पास, क्योंकि मालूम है कि N2 तो मिलेगा ही और ये जो ऑक्सीजन था वही ऑक्सीडेशन के लिए यूज हुआ है। इसी तरह से अब N2O को यदि मैग्नीशियम के साथ करते हैं तो यहाँ से मिलेगा मैग्नीशियम ऑक्साइड प्लस N2 हो जाएगा, सल्फर है तो SO2 हो जाएगा, N2O plus sulphur यहाँ से आ जाएगा SO2, तो इसको 2 टाइम्स कर दीजिए, प्लस 2 टाइम्स N2 आ जाएगा SO2। अब यदि मान लिए फास्फोरस हम लेते हैं तो इसका भी ऑक्सीडेशन हो जाएगा और यहाँ से बन जाएगा P4O10 plus N2। तो इसको हम ऐसा करते हैं P4 कर देते हैं, 10 है तो ये हो जाएगा 10 N2। तो इस तरह से हम इसका ऑक्सीडेशन भी कर लेते हैं। अब ये जो N2O है ये डिकम्पोज कॉपर के साथ भी हो जाता है। कॉपर के साथ जब हम हीट करते हैं तो ये हीट डिकम्पोज हो जाता है, और जब हाइड्रोजन के साथ करते हैं तो फिर ये एक्सप्लोड हो जाता है। अब ये दो रिएक्शंस और देखते हैं, एक है डिकम्पोजिशन बाय कॉपर। तो अब ये देखिए यहाँ पे N2 हमने लिया, Cu, यहाँ से बन जाएगा CuO plus N2। तो यहाँ पे डिकम्पोजिशन इसको आपने हीट किया है। अब एक्सप्लोड्स विथ हाइड्रोजन, जब आपने N2O और हाइड्रोजन का मिक्सचर 1:1 लिया है तो यहाँ से बनेगा H2O and plus N2। ठीक है, तो आप इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद जो है नेक्स्ट जो है मैं वीडियो में लेने वाला हूँ नाइट्रिक ऑक्साइड के प्रिपरेशन एंड प्रॉपर्टीज।